बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम हमज़ा लियाकत है और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना सेवेंटी डैश फोर वन वन का लेक्चर नंबर वन। जैसा कि हमने पहले सेवेंटी डैश फोर वन ज़ीरो को एग्ज़ाम वाइज कंप्लीट किया है, जिसके अंदर जितने भी टॉपिक थे फोर वन ज़ीरो के अंदर वो मैंने आपको करवाए कवर, जिसमें बेसिक एक्टिव डायरेक्टरी इंस्टॉलेशन थी, डिफरेंट चीज़ें थी, जो बेसिक बेसिक मैंने आपको इंटरव्यू दिया वो। अब जैसे हम फोर वन वन स्टार्ट कर रहे हैं तो इसमें थोड़ी सी और चीज़ें ऐड होंगी और कुछ एक्टिव डायरेक्टरी के हवाले से भी चीज़ें होंगी, कुछ डीएनएस के हवाले से भी, कुछ डीएचसीपी के हवाले से भी, और इसके अलावा और भी चीज़ें हम इसमें कवर करेंगे। और इसके बाद हम अपना जो नेक्स्ट एग्ज़ाम स्टार्ट करेंगे उसके अंदर फिर हम इन्हीं चीज़ों को थोड़ा सा एडवांस लेवल पे पढ़ेंगे, जो चीज़ें रह गई हैं, जो कवर करने वाली हैं, जो ज़रूरी हैं, उनको हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम अपने आज के लेक्चर की तरफ four one one seventy dash four one one में कि आज के लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे। अच्छा, आज के लेक्चर में जैसा कि आप पहले एक्टिव डायरेक्टरी इंस्टॉल कर चुके हैं, बेसिक आपने ओ यू ग्रुप बना लिए हैं, ठीक है। उसके बाद आज हम पढ़ेंगे एडीसी, कि एडीसी क्या होता है और इस एडीसी को इंस्टॉल कैसे करते हैं। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन आपके जहन में आता है कि मैंने domain controller तो इंस्टॉल कर लिया, मैंने डीसी इंस्टॉल कर लिया, ठीक है, तो ये एडीसी क्या है? ठीक है, एडीसी का सिंपल जवाब ये है कि ये एक एडिशनल domain controller है। ठीक है, तो सबसे पहले आपके जहन में क्वेश्चन आएगा why do we need to add additional domain controller? The answer is simple, for service redundancy. ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल आपका domain controller है वो किसी वजह से डाउन हो जाता है या वो रिस्पॉन्स नहीं कर पाता या उसके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है तो वो कुछ क्यूरीज को रिस्पॉन्स नहीं कर पा रहा, आपके पास यूज़र ज़्यादा हैं, ठीक है, या कोई भी इशू है, आप चाहते हैं कि आपके पास एक बैकअप domain controller हो तो आप एडिशनल domain controller इंस्टॉल करते हैं। यह करता है, ये उसी डोमेन के साथ ऐड हो जाता है और फिर आपको उस डोमेन के ऊपर डिफरेंट जो सर्विसेज चल रही हैं आप उसको मैनेज कर सकते हैं, लोड बैलेंस कर सकते हैं। और अगर आपका एक सर्वर डाउन होता है तो आपकी पूरी एक्टिव डायरेक्टरी डाउन नहीं होगी, आपके यूज़र ऑथेंटिकेट करेंगे, ग्रुप पॉलिसीज लगेंगी, सब कुछ बिल्कुल वैसे ही चलता रहेगा। ठीक है, और अगर आपके पास कोई रिमोट साइट है और अगर आप रिमोट साइट से कुछ चीज़ें ऑथेंटिकेट करवाना चाहते हैं तो आप वहाँ से भी अपने एडिशनल domain controller को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि in case of service failure we still have another another one which can provide necessary service in our network which avoid business discontinuity. Okay, तो सबसे पहले हम इसकी हायरार्की थोड़ी मैं आपको समझा दूं। ठीक है, जैसे कि आपने ये देखा होगा, आपने प्राइमरी domain controller जिसको पीडीसी भी कहते हैं और जिसको डीसी भी कहते हैं, ये क्या है, ये हमने इंस्टॉल कर लिया है, ठीक है, और ये हमारे वर्क स्टेशन है जिसको हमने डोमेन ज्वाइन करवाई हुई है एक दो, जिसमें हमारे विंडोज सेवन की मशीन है और यूज़र इस पर लॉगिन होता है, काम करता है, और इसके डीएनएस में हमारे पास प्राइमरी domain controller का आईपी है। फॉर एग्जांपल अगर मेरा प्राइमरी domain controller किसी वजह से डाउन हो जाता है या किसी वजह से नेटवर्क पर रिस्पॉन्स नहीं कर पाता, तो इस केस में क्या होगा, जितने भी मेरे यूज़र होंगे, चाहे एक हो, दो हो, दस हो, हज़ार हो, वो सारे इफेक्ट होंगे, वो सारे डोमेन पे लॉगिन नहीं कर सकेंगे, उन पे पॉलिसीज़ नहीं लगेंगी और डिफरेंट उनको मसले मसाइल पैदा हो सकते हैं, जैसा कि जो भी आपने अपने डोमेन को जिस तरह कॉन्फ़िगर किया हुआ है, ठीक है। तो इस केस में हम क्या करते हैं, हम अपने पास एक बैकअप domain controller रखते हैं। बैकअप रख सकते, इसको बैकअप domain controller कह सकते हैं आप, या एडिशनल domain controller कह सकते हैं, एडीसी भी कह सकते हैं, बीडीसी भी कह सकते हैं, और ये आप मल्टीपल रख सकते हैं। इस तरह मैंने अपने एनवायरनमेंट में हम एक रखेंगे, लेकिन आप दो तीन चार जितने आप डोमेन एडीसी स्टैंड सात domain controller के रखना चाहें, आप उतने domain controller के साथ अपने एडीसी रख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद मैंने आपको पढ़ाए थे फिज्मो रोल्स। आपको याद होगा कि पांच फिज्मो रोल्स होते हैं, जो कि हमने पहला डीसी इंस्टॉल किया था उसके ऊपर पांच रोल्स आ गए हैं, जिसमें फॉरेस्ट लेवल उसके ऊपर schema master, domain naming master और डोमेन वाइड उसके ऊपर RID master, PDC emulator, infrastructure master. अगर आपको इन इन चीज़ों इन इनकी डिटेल्स नहीं पता तो आप जाएं मेरे पिछले लेक्चर में 410 के अंदर, उसके अंदर एक फिज्मो रोल का पूरा लेक्चर है, आप उसको देखें और आपको अंडरस्टैंड होगा कि ये फिज्मो रोल्स क्या होते हैं, ठीक है। तो अभी जैसे कि हमने domain controller इंस्टॉल किया हुआ है तो उसके ऊपर हमारे पास ये पांचों रोल्स मौजूद हैं, जो कि मैं आपको दिखाऊंगा अभी कमांड के जरिए उसको कैसे देखा जा सकता है। और फिर जब हम अपना एडीसी इंस्टॉल करेंगे और एडीसी इंस्टॉल करने के बाद हम देखेंगे कि एडीसी के ऊपर कितने रोल्स आए। अभी मैं आपको एडीसी इंस्टॉल करेंगे हम आज की लैब में, एडीसी के बाद हम रूल्स देखेंगे और उसके बाद देखेंगे कि एडीसी कैसे काम कर रहा है, वो सिंक भी कर रहा है कि नहीं। अगर मैं एक जगह यूजर बनाता हूँ तो वो दूसरी जगह आ रहा है कि नहीं, प्रोपोगेट हो रहा है कि नहीं। ओके, तो बढ़ते हैं अपनी लैब की तरफ और लैब में आज हम एडीसी इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमने लैब में किस चीज़ को रेडी किया हुआ है। ओके गाइस, हम अपनी लैब में आ चुके हैं। तो सबसे पहले चलते हैं अपने domain controller पर। ये मेरा domain controller है, ठीक है। <clears throat> और जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी लैब जो हमने बनाई थी माई लैब डॉट लोकल है और इसके ऊपर एक आईपी लगा हुआ है ten dot ten dot ten dot one का। और ये मैंने एक न्यू वीएम बनाई है, मशीन बनाई है, जिसको मैंने सिंपल कॉन्फ़िगर किया है, इसका आईपी सेट किया है, मैंने नेम सेट किया है और इन दोनों को, और मैंने यहाँ से मेक श्योर किया कि मेरे एडीसी से जिसके ऊपर मैं एडीसी इंस्टॉल करूँगा वो डीसी को पिंग कर रहा हूँ। उसके बाद मैंने इसके डीएनएस एड्रेस में, एडीसी के डीएनएस एड्रेस में, जैसा कि हम मशीन के सॉरी सॉरी मशीन कह दिया, हम उसके आ, किसी भी क्लाइंट मशीन के जिस तरह हम डीएनएस में एड्रेस देते हैं अपने domain controller का, इसीलिए मैंने इसके डीएनएस में भी उसका domain controller का एड्रेस दिया है ताकि ये उसको पिंग कर सके, ठीक है। और क्योंकि जब ये पिंग करेगा उसको तभी ये उसकी डोमेन को एक्सेस कर पाएगा, उसका नेम रिजॉल्व कर पाएगा। ओके, तो अभी जैसा कि ये न्यू है तो हमने क्या करना है, सबसे पहला जो हमारा इसके ऊपर टास्क होगा, हमने add and roles add roles and feature में जाके वही काम करना है। हमने डोमेन का एक्टिव डायरेक्टरी का जो रोल है वो इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आप अपने ऐड एंड रोल पे क्लिक करें, रोल्स एंड फीचर पे नेक्स्ट करें, रोल बेस्ड पे नेक्स्ट करें, और जैसा कि ADC है, ओके नेक्स्ट करें इसको। यहाँ से हम active directory domain and services को सिलेक्ट करते हैं, ऐड रिक्वायर्ड फीचर करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट, इंस्टॉल। अब जब ये इंस्टॉल हो जाएगा तो हम इसको कॉन्फ़िगर करेंगे, ठीक है। तो अब मैं अपनी वीडियो को पॉज करता हूँ और फिर वापस आते हैं जब ये इसका रोल इंस्टॉल हो जाता है तो। ओके, तो अब हमारा जो रोल है वो इंस्टॉल हो चुका है और आप एक येलो मार्क देख सकते हैं नोटिफिकेशन पे, आप इस पर क्लिक करें, prompt this server for domain controller पे क्लिक करें। अब जैसा कि पहले हमने जब इंस्टॉल किया था तो हमने एक न्यू फॉरेस्ट डोमेन ऐड की थी, लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, add a domain controller in an existing domain. Okay, यहाँ आप अपने डोमेन का नाम देंगे जो कि हमारे केस में है माई लैब डॉट लोकल, ठीक है। क्रेडेंशियल आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ आप अपने जो domain controller को सॉरी एक्सेस करने के लिए जो अकाउंट है वो देना पड़ेगा। तो मेरे पास ये मेरे केस में एडमिनिस्ट्रेटर माय डिफ़ॉल्ट है जो मैंने जो मैं डोमेन एडमिन का दे रहा हूँ इसके ऊपर, और मैं इसको यहाँ से ओके करता हूँ और मैं यहाँ से इसको नेक्स्ट करता हूँ। ओके, नेक्स्ट करने के बाद ये क्यूरी करेगा, चेक करेगा ये डोमेन नेम एग्जिस्ट करता है कि नहीं और मैं उसमें ये चीज़ को ऐड कर सकता हूँ या नहीं। और यहाँ से ये वही type the D S R M password disaster sorry directory services restore mode. तो मैं यहाँ अगर मुझे रिस्टोर करना हो कभी इसको बैकअप से, तो वो करने के लिए जो मुझे पासवर्ड रिक्वायर होगा जब मैं इसको बूट करूँगा तो वो। तो अच्छा, यहाँ अगर आप रीड ओनली डोमेन करना चाहें तो रीड ओनली कर सकते हैं, जो कि हम आगे जाके पढ़ेंगे, ठीक है। और अभी हमारे पास कोई साइट कॉन्फ़िगर नहीं है तो इसलिए डिफ़ॉल्ट फर्स्ट साइट, और मैं इसी सर्वर को डीएनएस और ग्लोबल कैटलॉग सर्वर भी बनाना चाहता हूँ, तो मैं इसको इसी तरह नेक्स्ट करूँगा। वो कह रहा है डेलीगेशन मौजूद नहीं है, मैं इसके लिए क्रिएट करूँगा, आई जस्ट सेड ओके। वो कहता है रेप्लिकेट मैं किससे करूँ, ठीक है। तो मेरे पास अभी मेरे सर्वर में एक ही है S R V one my lab dot local. अगर मेरे पास different A D C, D C, A D C हों तो मैं बता सकता हूँ कि किस किस सर्वर से तुमने रेप्लिकेट करना है, किस सर्वर से तुमने अपनी जो कॉन्फ़िग फाइल है, जो इन्फॉर्मेशन है वो तुमने वहाँ से रेप्लिकेट करनी है। तो अभी मैं एनी को ही सिलेक्ट करता हूँ, आप, आप स्पेसिफाई भी कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। और ये आपका लोकल डेटाबेस फोल्डर कहाँ रखना है, सी में रखना चाहें सी में रखें, डी ई जो भी आपको सूट करता है आप वहाँ इसको रखें। बेस्ट प्रैक्टिस यही है कि इन तीनों को अलग-अलग फोल्डर्स पे आप सेव करें ताकि इन केस ऑफ डिज़ास्टर आपके पास कम्प्लीटली लॉस ना हो किसी भी चीज़ का। ओके, हम नेक्स्ट करेंगे इसको। ये वो सेटिंग्स बता रहा है कि मैं ये ये चीज़ इंस्टॉल करूँगा, रिव्यू करें, नेक्स्ट करें। ये इसके प्री रिक्विजिट चेक करेगा, चेक करेगा कि आया जो प्री रिक्विजिट इसके ऊपर हैं वो कंप्लीट हैं, कोई ऐसी चीज़ मिसिंग तो नहीं है। तो अभी मैं वीडियो पॉज करता हूँ, जब ये प्री रिक्विजिट कंप्लीट कर लेगा तब मैं आपको दिखा के इसको आगे नेक्स्ट करूँगा और हम इसको इंस्टॉल कर देंगे। बल्कि वो करने से पहले ही हो चुकी है, ठीक है। ये थोड़ी सी वार्निंग्स दे रहा है जिसको आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है।
और ये कह रहा है all prerequisite are passed, ठीक है। तो मैं इसको सिंपल इंस्टॉल करता हूँ। अब ये टाइम लेगा, इंस्टॉल करेगा, डिपेंड करता है आपकी एक्टिव डायरेक्टरी पे, उस पर कितने यूज़र हैं, उसकी डेटाबेस कितनी बड़ी है, ठीक है, आप उससे इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके, तो अभी हम वेट करते हैं इसकी इंस्टॉलेशन का। जब इसकी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगी तब वापस आते हैं और फिर देखते हैं कि हमारे पास इंस्टॉल होने के बाद यहाँ हमारे पास क्या चीज़ किस तरह नज़र आएगी। ओके गाइस, वेलकम बैक। हमारे ये domain controller इंस्टॉल हो रहा है और अब ये सॉरी ADC इंस्टॉल हो रहा है, रिस्टोर हो रहा है। तब तक हम एक काम करते हैं, मैं आपको एक नेट डूम की क्यूरी बताता हूँ। आप अपने सर्वर में जो आपका domain controller है मैं उस पर गया हूँ और मैंने अपना CMD ओपन किया as run as administrator और मैं यहाँ एक कमांड लिख रहा हूँ, netdom Q U E R Y query F S S Mo FSMO, मैंने जो रोल्स हैं उसको और मैं इसको एंटर करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये मुझे बता देता है कि स्कीमा मास्टर आपका किस पे है, S R V one my lab dot local पे है, domain naming master S R V one पे है, P D C, RID pool manager, infrastructure, ये सारे इस सर्वर पे S R V one dot my lab dot local पर मौजूद हैं, ठीक है। तो अभी हमने जैसे हमारा ADC इंस्टॉल हो रहा है तब तक मेरे ख्याल में ये यहाँ आ चुका होगा हमारे domain controller के टैब में भी। अगर मैं अपने domain controller के D S A dot M S C करता हूँ और इसके बाद मैं डोमेन कंट्रोलर्स में जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ एक ADC आ चुका है, ठीक है। domain controller पहले एस आर वी वन था, अब एक और सर्वर आ चुका है जिसका नाम ADC है। अगर मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ तो ये मुझे बता रहा है ग्लोबल ग्लोबल कैटलॉग है, सर्वर दो हज़ार आर टू आर स्टैंडर्ड है, मेंबर ऑफ domain controller के ग्रुप का मेंबर है, ठीक है। और लोकेशन यहाँ मैं इसकी मैनेज कर सकता हूँ या बता सकता हूँ। तो ये तो हमारा ADC इंस्टॉलेशन का तरीका है, क्योंकि अभी आप देखें कि मेरे पास मेरे domain controller पे डिफरेंट यूजर्स डिफरेंट OUs बने हुए हैं पहले के, ठीक है। तो ये different OU different user ADC पर भी मौजूद होने चाहिए, मौजूद होंगे तो ही वो रेप्लिकेट कर, तो ही दूसरे यूजर इससे ऑथेंटिकेट कर पाएंगे, ठीक है। अब हमने इस पर लॉगिन करना डोमेन एडमिन से, तो आप नीचे देख लें sign in to my lab होना चाहिए और आप यहाँ एडमिनिस्ट्रेटर लिखेंगे। डोमेन एडमिनिस्ट्रेटर से मैं लॉगिन कर रहा हूँ इसके ऊपर, इसके लोकल एडमिनिस्ट्रेटर से मैं लॉगिन नहीं कर रहा। ADC के केस में आपके पास लोकल एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो भी आपका आपको पता है कि वो डोमेन एडमिन बन जाता है, तो इसलिए आपको इसके डोमेन एडमिन के क्रेडेंशियल से जाना पड़ेगा जो कि इसके हमने यहाँ सेट किए थे। ओके, तो अभी ये क्योंकि न्यू प्रोफाइल है तो ये इसको लॉगिन करने में टाइम लेगा, सेट करेगा इसको, और तब तक हम देखते हैं हमारे पास ये डिफरेंट यूज़र हमारे पास उधर आने चाहिए। ओके, अब जबकि ये लॉगिन हो चुका है तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं, मैं आपको CMD यहाँ ओपन करके वो आपको जो कमांड है नेट डूम की वो यहाँ चला के देखते हैं कि उसका रिजल्ट domain controller पे तो पांच रोल आए थे, और अगर मैं ADC पे चलाता हूँ तो इसके ऊपर मेरे पास कितने रोल आते हैं और वो मुझे क्या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। ओके, तो रन एडमिनिस्ट्रेटर किया, cd back slash, okay यहाँ मैं चलाऊंगा netdom query fssmo Q U E R Y।
इसको मिनिमाइज कर दूं, अभी लोड ही हुआ था तो मैंने इस पर क्यूरी चला दी है, तो इसलिए थोड़ा टाइम लेगा। अ, तब तक ये भी हो रहा है और बैक एंड पे हम अपने, अ, इसको ओपन कर लेते हैं D S A dot M S C को। ठीक है, D S A dot M S C open कर लेते हैं। तो यहाँ आप देखें कि इसके ऊपर भी आपके पास वही एच आर का फोल्डर, वही सेल्स का, वही सब यूज़र्स आ रहे हैं। अब इन केस मैं यहाँ सेल्स में एक नया यूज़र बनाता हूँ, A D C zero one, A D C zero zero one, और मैं इसका कुछ पासवर्ड रख देता हूँ और मैंने ये क्रिएट कर दिया। मैं अपने domain controller पे जाता हूँ और मैं इसके सेल्स में जाता हूँ, तो सेल्स में भी मुझे ये अपना यूज़र नज़र आना चाहिए। ठीक है, और ये आ गया ADC, ये उसने रेप्लिकेट कर दिया है, बनाया मैंने उधर था, आ मुझे वो इधर भी गया है। ठीक है, तो, तो जैसा कि हम देख सकते हैं कि हमारे पास डोमेन की कमांड चल गई है। तो देखें यहाँ भी आपको ये बता रहा है कि आपके जो पांच रोल हैं वो पांचों के पांचों रोल पड़े हुए हैं एस आर वी वन के, एस आर वी वन पे। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि एस आर वी वन आपका, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ, रूट डोमेन है। रूट डोमेन के ऊपर आपके पांच रोल होंगे, उसके बाद आप उस फॉरेस्ट में जितनी भी डोमेन्स बनाएंगे उसके ऊपर तीन तीन रोल्स जाना शुरू हो जाएंगे। ओके, तो अभी इस केस में क्योंकि ये हमारी रूट डोमेन है माई लैब डॉट लोकल, अगर माई लैब डॉट लोकल के अलावा मैं कोई और डोमेन बनाता हूँ तो उसके ऊपर मेरे तीन रोल होंगे। एक ये तरीका होता है और एक दूसरा तरीका होता है, आप माई लैब डॉट लोकल पे क्लिक करें, यहाँ से जाएं ऑपरेशंस मास्टर में। ओके, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि रिड के ऊपर आएंगे तो ऑपरेशन मास्टर वो कह रहा है एस आर वी वन के ऊपर पड़ा हुआ है। अगर आप पी डी सी जिस तरह आपके पास है, पी डी सी आप यहाँ से देख सकते हैं, पी डी सी को आप यहाँ से देख S R V one, S R V one के ऊपर है। इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर भी आपका S R V one, S R V one के ऊपर है। ठीक है, तो, तो ये तो थी आपकी आज की लैब जिसमें हमने देखा कि हम ADC कैसे इंस्टॉल करते हैं और उसके ऊपर डाटा कैसे रेप्लिकेट होता है। और फिर अब इसके बाद आप इस ADC का आईपी अपने जो डिफरेंट क्लाइंट्स हैं उनके अंदर एक अल्टरनेटिव डीएनएस के तौर पे देख सकते हैं, मतलब उनके डीएनएस में दो एड्रेस हो जाएंगे, पहला आपके प्राइमरी domain controller का, दूसरा आपके एडिशनल domain controller का। इन केस आपका प्राइमरी domain controller रिप्लाई नहीं करता तो आपका जो एडिशनल domain controller है वो रिप्लाई करेगा और उस यूज़र को ऑथेंटिकेट वहां से करवा देगा। इंशाअल्लाह ताला आने वाले लेक्चर्स में हम इसको ट्रांसफ़र भी करके देखेंगे रोल्स को, मतलब अगर एस आर वी वन मेरा डाउन हो जाता है और मुझे सारे वापस आने का कोई चांस नहीं है कि एक घंटे लगेंगे, दो घंटे, तीन घंटे, क्योंकि अगर वो कुछ मिनट्स के लिए डाउन है, कुछ देर के लिए डाउन है तो कोई मसला नहीं, लेकिन अगर उसका आपको नहीं पता कि वो कितनी देर तक डाउन रहेगा, घंटों रह सकता है और उसमें आपके ऑपरेशन इफेक्ट हो सकते हैं, तो उसका बेहतरीन हल ये है कि आप अपने उन रोल्स को यहाँ से दूसरे सर्वर पे सीज कर लें, ट्रांसफ़र कर लें। ठीक है, तो वो ट्रांसफ़र करने का जो तरीका है वो मैं आपको आने वाले लेक्चर्स में बताऊंगा, सीज करने का तरीका भी मैं आपको तब बताऊंगा।
और ये तो था हमारा आज का लेक्चर। तो नेक्स्ट लेक्चर तक अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दीजिए अब इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।